हर्याणा खेपूर ग्रीम मंतुरी अनलविज ने कॉंग्रेस पर कई मुद्धों को लेकर निशाना साधा है अनलविज ने कहा कि शेत्रिय पार्टियां तो अब फिनिश हो चुकी है इसलिए अब मुकाबला किवल कॉंग्रेस के साथ ही है हर्याणा में चुनावों की खूशना के बाद सभी राजनितिक पार्टियों ने अपनी कमर कसली है नेताओं के बयान भी अब सुर्खियों में है इस बीच हर्याणा के पूर्ग्रेम अंप्रिया निल्विच का कहना है कि शेत्रि पार्टि तो अब फिनिश हो चुकी है इसलिए मुकाबला किवल कॉंग्रस के साथ ही है कॉंग्रस को असानी से चुट कर देंगे क्योंकि कॉंग्रस ने पाप ही इतने किये हैं कि पाप ही कॉंग्रस को डुबा देंगे विज ने कहा कि जम्बू कश्मीर के लिस्ट आ गई है हर्याणा की भी जल्द ही आ जाएगी साथी साथ चनाव की डेट आगे बढ़ाने के सवाल पर उन्होंने कहा कि उन्हें लगता है कि डेट बढ़ सकती है जो चुराव सम्ति थी जिसमें मैं भी था जिसका मैं स्टस्या हूं उसने अपनी पैनल बनाकर भेज दिये अब केंद्रिया चुराव सम्ति को निर्णा करना है इस दिन करें जम्मू कश्मीर का उन्होंने करती है उसकी लिस्ट आ गई है और अब कम वो तिछी पैय होती है उस दिन हर्याणा की बढ़ सकती है नहीं को लग रहा है कुछ रहों कुछ सोफ होना है हर्याणा के रहतक में पांपलेट को लेकर कॉंग्रस और बीज़िपी कारेकरताओं में हुई जड़प को लेकर विज ने कॉंग्रस को आड़े हातों लिया कहा कि कॉंग्रस अपने रंग दिखाने लग गई है विज ने कहा कि सूतन का पास अभी कुछ भी रही है और कुछ होना भी नहीं है और हवा में ही अपने आपको ये सरकार समझने लग गए है तभी उनका ये हाल है विज ने कहा कि क्या कॉंग्रेस का गुंडा राज फिर से लाया जोएगा कि क्या कंग्रेस का गुंडा राज दुबारा प्रदेश में लाया जाएगा कांग्रेस का गुंडा राज वहीं कॉंग्रेस निता राहुल गांधी ने प्रधान मंति नरीन्दर मूदी को चुनोती दी है कि जाती जन्गरना अभी करे नहीं तो अगला पी-म करेगा इस पर अनिल विज ने कहा कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि राहुल जाती जनगरना क्यों करवाना चौह रहे हैं विज ने कहा कि जोहां तक मुझे लगता है और इनका किरदार भी रहा है इन्होंने देश का विबाजन धर्म के आधार पर करवाया है विज ने कहा कि हिंदू मिस्लों में कजगडा निपट नहीं रहा अभी जाती को जातियों से लडाना चुहा रहे हैं यही इनकी नीती है लेकिन ऐसा नहीं होगा देश एक है और एक ही रहेगा विभाजन हुआ देश का इन्होंने धर्म के अधार पर करवाया दस लाख लोगों के कतल का अरोप एहरी के उपर फिर इन्होंने उनी सो तुरासी में सिक्खों को मरवाया चौनतीसों सिक्ख शहीद हुए उसके दुरान और राउल गांदी जी के पिता जी ने खुद उसको सही ठढ़ाया उन्होंने कहा था कि जब कोई बड़ा पेड़ गिरता है तो धर्ती हिलती है अब ये किसकी धर्ती हिलाना चाहते है अब ये बार बार ये कह रहे हैं हिंदू मुस्लमान का जगड़ा तो निमटनी रहा अब ये जात्यों को जात्यों से लड़ाना चाहते है पड़ोसी पड यह बन करेंगे ऐकत्ठे बन करेंगे ऑज मुकश्मीर को लिकर राहूर गांधी का लोगों को बली चुरा दिया धर्ती के स्वर्ग को नर्थ में बदल दिया विजने कहा कि पहले 55 साल कॉंग्रिस की सरकार रही और धारा 370 किस ने लगाई वहाँ अलग जंडा किस ने बनवाया उन्होंने कहा कि इनको बार बार याद दिलाना पड़ता है अब कश्मीर में धारा 370 खत्म करने के बाद शान्ती लोट रही है और जो हत्याएं हैं उन्हें 70 फीस्दी कम ही आई है अमबाला से कृष्णिबाली की रिपोर्ट